उत्तर प्रदेश के आम को राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर पहचान मिल सके, इसके लिए लखनऊ में 12 जुलाई से आम महोत्सव का आयोजन योगी सरकार करने जा रही है। हमारे साथ बातचीत करने के लिए उत्तर प्रदेश के उद्यान मंत्री दिनेश प्रताप सिंह जी हैं। दिनेश जी, पिछले साल के मुकाबले इस साल क्या कुछ खास होने वाला आम महोत्सव में?
देखिए, हर साल कुछ खास ही होता है और हर सरकार कुछ खास करने का प्रयास करती है। खास तौर से पिछले वर्ष से आगे के वर्षों में बेहतर करने का प्रयास सरकार करती आई है और उसी प्रकार हम भी पिछले वर्ष से इस वर्ष बेहतर करेंगे। अगर पिछले बार 2000 किसानों ने अनुभव साझा किए हैं तो इस बार 5000 10000 किसान अनुभव साझा करेंगे और तीन दिन में हो सकता है और ज़्यादा किसान इसको साझा करें। इसी आपके माध्यम से अगर ये बात गांव गली तक और पहुंच जाएगी, आम के किसानों, आम के बागवानों और आम के निर्यातकों तक पहुंच जाएगी तो हमारा और लाभ होगा। अधिक से अधिक लोग आएँ। मेरा तो यही कर्तव्य है कि आम महोत्सव में ज़्यादा से ज़्यादा किसान, ज़्यादा से ज़्यादा व्यापारी आएँ और अनुभव साझा करें और उन अनुभवों का लाभ लें और अपने उत्पादन को बढ़ाएं, गुणवत्तापरक आम उगाएं, दुनिया के बाजारों तक कैसे उनका आम पहुंच सकता है इसका अनुभव साझा करें।
सर, देश विदेश के मार्केट में कितना टन उत्तर प्रदेश का आम अब तक एक्सपोर्ट हुआ है?
मैं समझता हूं अभी टन पर कहना तो थोड़ा जल्दबाजी होगी, लेकिन बहुत संख्या में आम, बहुत वजन में आम दुनिया के बाजारों तक पहुंचे, इसका सरकार का प्रयास जरूर हम कहेंगे सराहनीय, क्योंकि हम अभी तो कहीं 75 टन, 70 टन ऐसे आम हम निर्यात कर पा रहे हैं, आ, मीट्रिक टन, पचहत्तर टन, पचहत्तर मीट्रिक टन, हाँ, निर्यात कर पा रहे हैं। लेकिन अगर जिस जो हमारे उत्तर प्रदेश के यशस्वी मुख्यमंत्री जी का प्रयास है, हमारे उद्यान विभाग का प्रयास है कि जेवर एयरपोर्ट के करीब में हम एक इंटीग्रेटेड पैक हाउस की स्थापना कर रहे हैं और वो स्थापना होने के उपरांत हमारा कार्गो जहाज दुनिया के बाजारों में लैंड करेगा तो सस्ते दामों में लैंड कर जाएगा और वो आम का मूल्य हमारा ज़्यादा मिल सकेगा।
सर, इस बार बैगिंग काफ़ी सक्सेस रहा।
थोड़ा मेरा आग्रह है कि यहाँ बोलने पर डिस्टर्बेंस होता है।
सर, इस बार बैगिंग काफ़ी सक्सेस रहा है। बैगिंग।
हाँ, हम लोगों ने इस बार राज्य के किसानों को निःशुल्क आम की जो बतिया होती है, छोटा आम का फल होता है, उसके ऊपर ही एक कागज का पैकेट बांध दिया जाता है। उससे फायदा होता है कि उस पर किसी प्रकार की कीटनाशक दवाओं का असर नहीं होता है और किसी पेस्टिसाइड का असर नहीं होता है, किसी प्रकार की खाद का असर नहीं होता है, कोई कीड़ा भी उस पर नहीं बैठता है। तो अच्छा सुंदर आम जो दुनिया के बाजारों में पहुंच सकता है, ऐसा गुणवत्तापरक आम उगाने का हमारा प्रयास इस समय चल रहा है। और इस बार हम नब्बे हज़ार के आसपास हम लोगों ने बैग लगाए थे, जो थोड़ा अनुभव हुआ। अभी एक आने वाले वर्ष के लिए एक करोड़ बैग लगाने का हम लोगों का लक्ष्य हो गया है। तो धीरे धीरे हम अपने आप सरकार निःशुल्क लगा रही है। एक दिन आएगा जब किसान अपने आप गुणवत्ता परक आम तैयार करने के लिए स्वयं अपने अपने बागों में आ, बैग लगा करके उगाएगा। जो आम बिना बैग वाला अस्सी रुपये किलो बिकता था, वही बैग लगा करके जो उत्पादन हुआ है वो एक सौ पचास रुपये प्रति किलो तक आम बाजार में बिका है। तो किसान इस पद्धति को अडॉप्ट करेगा और उससे उसकी मूल्य संवर्धन मूल्य संवर्धन होगा, आम की वैल्यू बढ़ेगी।
ये हमारे साथ थे दिनेश प्रताप सिंह जी, जिन्होंने बोला कि किसानों की आमदनी को डबल करने के लिए सरकार, योगी सरकार हर प्रयास कर रही है।
उत्तर प्रदेश सरकार किसानों की आमदनी को दुगना करने और उनके अच्छे दिनों को लाने के लिए लगातार प्रयास कर रही है।
और आने ये जो आम महोत्सव है 12 जुलाई से से लेके 14 जुलाई तक जो चलेगा आम महोत्सव, इसमें तमाम जो एफपीओ हैं, तमाम 5000 के करीब किसानों का आने का दावा उद्यान मंत्री कर रहे हैं।
इसी के साथ उत्तर प्रदेश में किसानों के लिए जो आम का महोत्सव हो रहा है और इसको लेकर के आम को पहचान मिले विदेशों में, इसकी तैयारी भी चल रही है।
तो इससे किसानों को काफ़ी फ़ायदा मिलेगा और काफ़ी जागरूक होंगे और उन्हें आम की अलग-अलग जो वैरायटीज़ हैं उसके बारे में भी जानकारी मिलेगी, जिससे वो अपने खेतों में जाकर इसकी बागवानी कर सकें।
हमारे साथ मंत्री दिनेश प्रताप सिंह जी हैं मौजूद, हम उनसे बात करेंगे। सर, मैंगो फेस्टिवल हो रहा है, इसको लेकर के क्या तैयारियां हैं, किस तरीके से सब कुछ होगा?
नवीन लाल सूरी, इंडिया टुडे ग्रुप, kisan tak.
हमारा उद्यान विभाग।